हेलो दोस्तो मम्ता इस चेशिंग टुटोरियल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों देखे ये वाला जो टॉप मैंने गल्स का बताया था इसका गला मैंने आपको घटा के बता दिया है आज हम इसका कॉलर बनाएंगे कॉलर बनाने के लिए देखे ये जो च मैं अलग से फंदा बिनके इसमें जोड़ूंगी तो अब देखे सबसे पहले मैंने यहां पे 15 फंदे टोटल एक साथ घटाए हैं और यह जो हमारी घटाने के बाद जो यहां से एक तरफ का यह जो जोड है यह जो मैं फंदा उतारती हूं इसको अगर हम काउंट करें तो म इतना ही लंबा हम एक साइड का बीनेंगे तो यह देखिए मैंने इस पे टोटल 20 फंदे डाले हैं क्योंकि यह घटाने से यह बीना हुआ है यह लूज है और यह हमारा पतला नहो जाए इसके लिए मैंने 20 फंदे डाले हैं और मैं यह दस नंबर की सलाइपे बना रही हूं यह स्वीर्टर मैंने 9 नंबर से बीना है लेकिन यह जो बॉडर है वो मैं दस नंबर से बिन रही हूं यह बहुत लूज नहो और थोड़ा सा टाइप टाइट ही रहे आप इसको चाहे तो बॉडर भी बना सकती है लेकिन मैं इसको दोनों तरफ से उल्टा-उल्टा ही बीन यह सीधी साइड है तो इसी से आपको हमेशा याद रखना है कि यहां से हमको फंदा नहीं बढ़ाना है हम फंदे लास्ट में बढ़ाएंगे तो पहले तो दो सलाई हम बिल्कुल साधा साधा बिन लेंगे उल्टा-उल्टा क्योंकि यह हमारी उल्टी-उल्टी बिनाई का ही बॉर्डर बन रहा है, तो देखिए, दो सलाई, ये पहली सलाई है, टोटल 20 बंदे में इस तरह से उल्टा-उल्टा बिन लूँगी, इसमें कुछ घटाना बढ़ाना कुछ नहीं है, ये देखिए, पहली सलाई, टोटल 20 बंदा, मैंने सिंपल उल्टा-उल्टा बिन लिया है, इस तरीके से, अब दूसरी सलाई, फंदे हम दोनों तरब से पहला वाला उसको उतारेंगे, क्योंकि यहां पे भी फंदा उत्रा हुआ है, इसके लिए ये पहला फंदा हम उतारेंगे, यह देखे, आपको अगर सिधा-सिधा बिनना ईजी लगे, तो आप सिधा-सिधा भी बिन सकती है, मैं इसको उल्टा-उल्टा बिन रही हूँ, तो मैं इसी तरीके से आपको बिन के यह दिखा रही हूँ, देखे, दो सलाई हो गया, तीसवी सलाई, पहला फंदा उतार के उन आगे कर लेंगे, और हम अठारा फंदे पहले बिन लेंगे, देखे, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदर, पंदर, सोल, सत्र, अठारा, अब यह जो उनिसवा फंदा है, इसमें हम फंदा बढ़ाएंगे, तो इसके लिए देखे, सबसे पहले आप या तो इस तरह से पहले, पीछे वाला फंदा बिन लेजिए, फिर इसी फंदे को, जो मेरी सलाएपी जो फंदा है, इसको पीछे की तरप से पहले हम उल्टा बिन लेएंगे, इसको गिराना नहीं है, और सिदह यह, तो दो इसम उ हो गया और यह टोटल हमारे 21 फंदे हो गया अब यह देखिए जो इसकी चोड़ाई है यहां पे जब हम इसको सीलेंगे तो अच्छे से आ जाएगी तो अब यह हमारी चौथी सलाई है इसको हम साधा बिन लेंगे फिर पांचवी और छट्वी सलाई भी हम साधा बिन लेंगे यह जो फंदा मैंने बढ़ाया है स्ट्राइटिंग में दो सलाई में साधा बिना है तीसरी सलाई में बढ़ाया है यह चौथी सलाई में बिन रही हूं जैस इसां दिखक से वला ओन दिख रहा है, इस तरफ से हमको गले के honesty का पुछीन का पोर्ष हना है और जो हम फंदा बढ़ा रहे हैं मैं सिलाई करेंगे, लो दो साइ Beth इस अनुद्से एक पर फंद इस तरह से सिलाई करूंगी, यहां मैं फंदश कर दो तो इस तरह से मेरा ये इधर जाएगा, इसलिए मैं यहाँ पे फंदे बढ़ा रही हूँ, अब देखिए, इसी तरीके से एक पार हम फंदा बढ़ाएंगे, एक पार नहीं, तो इस तरह से टोटल जब ये 33 रो हो जाएगी इसकी, तो हमारा ये एक साइट का ये नेक का पोर् ये 33 रो मेरी है, यानि कि 66 अलाई, आप अगर कम या ज्यादा जितना भी आप रखी है, तो जो आपने ये पहला फंदा उता रहा है, उससे आप का ये कितना है, तो इस हिसाब से हम इसको बना लेंगे, ये सबसे पहले यहां से यहां तक की लंबाई करने के बार, फिर यहा फिर 6 में, इस तरह से हम फंदे बढ़ाते जाएंगे, ये देखिए, ये मैंने इतना बना लिया है, जैसा कि मैंने आप से कहा था, इसका ये जो हमने उतारा है, केबल 33 उतना ही बनाना है, लेकिन ये 10 नंबर से बिन्जे के वाज़े से देखिए, मेरा यहां पे 30 रो कम्प आप जो भी बीनिये, ये देखिए, इस तरह से इसकी लंबाई नहीं हुई है, लेकिन इधर से जो हम बढ़ा रहे हैं, यहां से देखिए, इस तरह से हमारे इसकी लंबाई कम्प्रीट हो गई है, तो अब इस समय मेरे सलाई पे टोटल 40 फंदे हैं, अब यहां से इन 40 अब यहां से हम इसको सिधा सिधा बीनेगे, तो यहां से यहां तक की हमारी जो लंबाई है, इसको आप नाप के बनाईए, एक आइडिया यह है कि देखिए, बीच में यह जो हमने 15 फंदे घटा हैं, इधर 7 फंदा और इधर 7 फंदा, तो टोटल 30 हुआ, तो आप इस तरह पिनने के बाद यहां से लेके यहां तक बिल्कुल इसको खीचेगा नहीं, ऐसे ही जिस शेप में है इसको रखिएगा, और यहां से लेके यहां तक आप यहां पिन लगा लिजिए, इसके बाद 30 लाइन आप यहां से यहां काउट करिए, अगर आपकी यह जो चोड़ाई ह यहां के गले की बराबर में आ जाता है तो ठीक है नहीं तो थोड़ा सा दो चाल लाइन और बनाईएगा इसको जादा नहीं बनाना क्योंकि अगर यह डीला हो जाएगा तो गला बहुत लूज हो जाएगा यह फिर इसके बाद इतना नानी के बाद फिर हम इसको इधर से बीन यह 10 नंबर है तो इसके लंबाई थोड़ी कम हो गई तो मैंने यह 10 लाइन और यानि कि 20 लाइ और मैंने बढ़ा लिया है इस तरीके से अब यहां से इनी फंदों को हम बीनेंगे इसमें कोई खंदा बढ़ाना नहीं है यह देखिए यह मेरा यहां से यह मैंने पिन लगा लिया था यह जो मेरा सीधा पार्ट है इस तरह से देखिए यह इस पॉइंट तक बिलकुल सीधा मैंने बना लिया है यह मेरी टोटल 29 रो है 29 फंदे मैंने यहां पे घटाये थे 15 पहले 7 इधर और 7 इधर 14 टोटल मिला के 29 तो अब यह देखिए इतने में मेरा यह कंप्लीट हो गया है अब इस से ज़्यादा मैं नहीं बिन होंगी टोटल 40 फंदे हैं अब यहां से यह जो मैंने पिन लगाया है बैक के निशान के लिए अब एक पिन हम यहां भी लगा देंगे यहां से अब हमारा इस साइड का इधर से पूरी सलाई बिनने के बार यह देखिए दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यार, बार, तेर, चौर, पंद्र, सोल, सत्र, अठार, उननिस, बीस, इकिस, बाइस, तेज, चौबिस, पच्चिस, छबिस, सताइस, अठाइस, उननिस, तेज, इकतिस, बतिस, तैतिस, चौतिस, पैतिस, छतिस, सैतिस, सैतिस फंदे मैंने बिन लिये, अब इन दो फंदों को एक साथ में बन कर दूँगी और यह, उल्टी सलाई सेम यही, फिर इसके बाद सीधी सलाई भी साधा, उल्टी सलाई साधी और फिर जब हम अगली सलाई यानिकी देखे, यह पहले सलाई हमने घटा लिया, दूसरी, तीसरी और चौती सलाई हम बिलकुल साधा भी नेंगे, जो हमारे 39 फंदे यह हैं, फिर जब हमारे अगली पांच्वी फंदे तक कर लेंगे, तो इसी तरह से अब इसको हम टोटल घटा के 20 फंदे तक कर लेंगे, यह देखिए, इस तरीके से मैंने इसको बना लिया है, अब इस पर टोटल 20 फंदे हैं, तो यह देखिए, यहाँ पर यह खतम हुआ है, 20 फंदा इधर सीधे से आके उल्टे तरफ, और अब उल्टे की तरफ से, जो हमारा इधर से फंदा बढ़ा रहे और घटा रहे हैं, औ इस साइड टोटल सीधा है, और इधर से फंदा बढ़ा है, यह बीच का और यह एक साइड का, यह मैंने पिन लगा के रखा है दोनों निशानी के लिए, कि इतनी दूर का यह पोर्सन मुझे बैक के साइड में सिलाई करनी है, तो अब देखिए, यहाँ से मैंने यह वाली स अब तंग लेते हुए, इस तरह से इसको हम बंद कर देंगे, इसको टाइट बहुत मत करिएगा, लूज भी मत रहने दीजेगा, इतने दूर में हमको यह चिट सेट करना है, तो फंदा डालते हुए भी बहुत टाइट नहीं डालना है, और यह उतारते समय में भी बहुत सबी पंदू को हम उतार लेंगे पंदू को हम उतार लेंगे अब इसमें से हम अपना गोला निकाल के अब इसी उन को हम बड़ा सा लेके कट कर लेंगे क्योंकि इसी उन से फिर हम शिलाई करेंगे तो हमें अलग से उन नहीं लेना पड़ेगा और नहीं लगाना पड़ेगा तो इसी को देखिए थोड़ा बड़ा मैंने कट कर लिया अब देखिए हमने स्टार्ट किया था यहां से ये ये पोर्शन हमारा है ऐसे फिर ये हमारा ये गले का पोर्शन इधर का और फिर ये इधर ऐसे आ जाएगा इस तरह से हम इसकी सिलाई करेंगे सबसे पहले हम देखिए इसकी सिलाई करेंगे आप ये देख लीजे अगर आप कोसिस करिए ये कॉलर बनाते समय एकी गोले से बनाए कि बीच में कहीं भी गाठ ना आए और अगर गाठ आती भी है तो यह हमारी सीधी साइड है जिधर से हम बीनते चलेगे हैं बढ़ाय घटाय नहीं है और यह हमारी उल्टी साइड है तो यह साइड पे हमारे गाठ नहीं आनी चाहिए पीछे की साइड आए और अगर आए भी सेंटर में आए क्योंकि यहां से चाहिए यहां पने और वाले पैसलेंगे ही सरफ आप यारा यहां है संवाझ में आप तो आप एधर के साइट लगाकिएगा है। जोडान के दूसरा उन ताकि बिनाय में और यह सिलाई में आपका उन्ट चला जाए तो अब देखिए यह वाला पोर्शन जो है जहां हमने जो फंदे उतारे थे इसको हम कि यह लास्ट फंदा हमने जहां उतारा है वहां से ऐसे फसा लेंगे यह देखिए ऐसे अब इसको उल्टा कर लीजे और अब इस साइट से यह हम एक चोटी इधर का और एक चोटी इधर का ऐसे लेते हुए इसको बराबर में शिल देंगे यहां से यहां तक पहले इसको हम सिल देंगे यहां पे भी देखिए मैंने जो न्गूर जोड़ा था तो यहां पर कोई डिला नहीं क्योंकि जहां से मैं पहला फंदा घटाती हूं बहां लिए दूसरा उन लगा के बिना ही शुरू कर देती हूं तो यहां पर भी कोई जोल नहीं ब बहुत नहीं है तो यहां तक हम इसको ऐसे रख लेंगे और इसकी हम सिलाई कर लेंगे अराम से हाथ में ये लीजिए ऐसे और इस तरह से इसको हम सिल लेंगे इस तरह से यहां से यहां तक इसकी सिलाई कर लेंगे ये देखे, ये साइड हमें सिल लिया अब इसी तरह यहां सी लेकिए यहां तरह का यह जो हमने सिलंगे अब यह जो फंदे हमने उतारे पहला फंदा यहां पर जो हिए केबल बनता है यह और इसका पहला पंदा ये ऐसे लेते हुए हम इसको ये वाला हमारा थोड़ा ज्यादा है तो आप कहीं कहीं ये एक चोटी जो इसके आती है केबल इसको आप छोड़ दीजिएगा उसके अगले वाले में कर लेगा तो ये देखिए इस तरीके से हम इसको सिल लेंगे पूरा यहां से ऐ कॉलर है इसको मैंने उपर की तरफ रखा है जो बॉड़ी की साइड है जो हमने स्टार्टिक में बिनना सुरू किया है इसको मैंने उपर की तरफ रखा है और इसकी स्टिशिंग अभी मैंने नहीं किया ये देखिए ये उन और इसको हम यहां पी उन गे बाहर निकाल लीज तो यहाहां से लेकर हिटों से दूसे कि रहेंगे और इस तरह से दो उपर की तरफ से यांज और जो हमने यह सिला है पहले का यहां से यहां से यहां से इजुद्या लेजिए इधर से अपको आसानी लग உ इसको मैं या आप इसको अच्छे से ऐसे करके टक भी कर सकती हैं इस तरह से आप चाहें ऐसे भी टक कर लीजे यह पता नहीं चलेगा या आप इसको इस तरह से जिदर से आपको इजी लगे ऐसे सिल लेंगे नाचीन कलर का यह उन है तो पता भी नहीं चलेगा और जिस जगह हमने यह सिला हुआ है यहीं पर ऐसे इसको टाइट करती जाहिए जैसे हम तोरपन करते हैं इस तरह के से यह देखिए इसको यह देखिए इस तरह से यह फिक्स हो जा रहा है यहां तक करके यह जो हमें यह दिया यहां तक इसको ऐसे करके आराम से और जहां यह पहला वाला सिला लिया यहां से इस तरह से यहां से इसको हम अंदर कर देंगे बादनी यह वाला उन भी हम अंदर करके इसको भी कट कर देंगे यह देखे ऐसे और इसको यह और यह वाला पी जोगन है इसको भी हम ऐसे सुई में डाल के यहां से यही से जोड़ा हुआ यही से इसको लिय अंदर कर देंगे और इन दोनों को नॉट लगा देंगे तो यह देखिए इस तरह से इसका यह कॉलर आएगा यह वाला साइड बॉड़ी के राइट साइड का यह यह उपर रहेगा और यह वाला अंदर है इसको हम जब इस तरह से फोल्ड करेंगे तो यह कॉलर ऐसे आएगा यह दिखए इस तरह से यह कॉलर आएगा मैंने इसको टोटल भी ना है ताकि यह लूज ही रहे बहुत खिच के ना आ ये तो यह देखें पहनने के बाद इसकी यह कॉलर है, बहुत ही आसान है, अलग से बना के मैंने इसमें बस सिल दिया है, तो अलग से बनाना और भी इजी होता है, तो दोस्तों देखिए मुझे उमीद है कि यह चीज आपको जरूर समझ में आ गया होगा, आप इसको जितना भी आप फंदा यहां पे घटाती हैं, उस आपका जितना यह घटा है, यह जितना आपका यह लाइन है, इतने में कम्प्रीट हो जाता है, तो ठीक है, नहीं तो आप छोड़ा सो और इसको बढ़ा के यह तिवची वाली लाइन मिलाते हुए, इसको ना लीचिए, तो देखिए फिर दोस्तों मुझे उमीद है कि आप कोई जरूर पसंदाया होगा, और अगर आप कोई पसंदाया तो आप इसको लायग करेगा, अपने दोस्तों में शेयर करेगा, और मेरी चैनल को यदिता को आपने सबस्क्राइब में किया है, तो जरूर करेगा, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब تक के लिए धन्यवाद झाल